मैं कंचन MNS NEWS में आप सभी का स्वागत करती हूं। आइए देखते हैं देश की दशा और दिशा। हनुमान चालीसा पढ़ने मातोश्री जाने पर अड़े राणा दंपति, नवनीत राणा के घर हंगामा जारी। शिवसैनिक बोले, अमरावती का कचरा साफ करने आए हैं। महाराष्ट्र में हनुमान चालीसा और लाउड स्पीकर पर राजनीति बढ़ती जा रही है। अमरावती से निर्दलीय सांसद नवनीत राणा और उनके विधायक पति रवि राणा ने आज मातोश्री के बाहर हनुमान चालीसा पढ़ने का ऐलान किया। इसके बाद नवनीत राणा की बिल्डिंग के नीचे भारी संख्या में शिवसैनिक डटे हैं। इस दौरान पुलिस और शिवसैनिकों के बीच धक्का मुक्की भी हुई है। शिवसैनिकों ने राणा के घर के बाहर लगे बोरियर तोड़ दिए और घर में घुसने की कोशिश की। शिवसैनिकों ने कहा है कि हम अमरावती का कचरा साफ करने आए। इस हंगामे के बावजूद राणा दंपति मातोश्री पर जाने के अपने फैसले पर कायम रहे। पुलिस के अधिकारी लगातार उन्हें समझाने का प्रयास कर रहे हैं। इस पूरे विवाद पर महाराष्ट्र के गृह मंत्री दिलीप वालसे पाटिल ने कहा, मुंबई और महाराष्ट्र में कानून व्यवस्था की स्थिति बहुत अच्छी है। रिकॉर्ड बनाने को तैयार बिहार, एक साथ पचहत्तर हजार तिरंगे फहराकर पाकिस्तान का रिकॉर्ड तोड़ेगा भारत। गृह मंत्री के सामने बनेगा रिकॉर्ड। वीर कुंवर सिंह विजयोत्सव पर बिहार विश्व स्तर पर रिकॉर्ड बनाने जा रहा है। यह वर्ल्ड रिकॉर्ड भोजपुर के जगदीशपुर से बनने वाला है। जगदीशपुर गांव में स्वतंत्रता संग्राम के महानायक बाबू वीर कुंवर सिंह जी की जयंती पर पचहत्तर हजार झंडे एक साथ फहराए जाएंगे। इससे पहले ये रिकॉर्ड पाकिस्तान के नाम था, इसे अब भारत तोड़ने वाला है। इस कार्यक्रम में हिस्सा लेने के लिए गांव वालों को भोजपुर के जगदीशपुर में वीर कुंवर सिंह के विजयोत्सव पर एक साथ पिछहत्तर हजार राष्ट्रीय ध्वज फहराकर वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया जाएगा। इसको लेकर Guinness book of world record की टीम जगदीशपुर पहुंच चुकी है। सूचना के मुताबिक Guinness book of world record के लगभग 16,000 अधिकारी और कर्मचारी इस पूरे कार्यक्रम में रहेंगे और वहां राष्ट्रीय ध्वज के रिकॉर्ड को दर्ज किया जाएगा। गृह मंत्री अमित शाह के सामने इस रिकॉर्ड को सार्वजनिक किया जाएगा। सेना प्रवक्ता संजय राउत ने विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष देवेंद्र फडणवीस के बयान पर पलटवार किया। राउत ने कहा कि फडणवीस को जो बुद्धि के अर्जित हुआ करते हैं उसमें से कुछ बुद्धि महाराष्ट्र के लोगों को मिलेगी तो महाराष्ट्र शांत रहेगा। उन्होंने कहा कि नागपुर राज्य की उपराजधानी है। नागपुर के कई लोग मुंबई में रहने लगे हैं, इसलिए हम नागपुर में रहने आए हैं। देश में हिंसा को कौन बढ़ावा दे रहा है सब जानते हैं। गुरुवार की शाम को 3 दिन के दौरे पर शिवसेना प्रवक्ता संजय राउत नागपुर पहुंचे। विमानतल पर कार्यकर्ताओं ने उनका स्वागत किया। इसके बाद पत्रकारों से चर्चा में उन्होंने भाजपा व केंद्र सरकार पर निशाना साधा। राज्य में हिंसा भड़काने की राजनीति को लेकर राउत ने कहा कि देश में कौन हिंसा भड़काने का प्रयास कर रहा है, दिल्ली में किसने हिंसा को बढ़ावा दिया, सब जानते। देश में जो कुछ चल रहा है वह सब ठीक नहीं है।
लाख दो हर माह पंद्रह हजार लो, ऐसे सपने दिखाकर 1500 करोड़ रुपए की ठगी। गाजियाबाद की company Max Zone Touch private limited Jamshedpur के पच्चीस हजार लोगों से डेढ़ सौ करोड़ से अधिक अधिक राशि लेकर फरार हो चुकी है। कंपनी के भागने की सूचना के बाद जमशेदपुर के निवेशकों में हड़कंप मचा हुआ है। कंपनी के फरार होने और एचडीएफसी बैंक अकाउंट के फ्रीज होने की सूचना के बाद बड़ी संख्या में लोगों ने एसएसपी डॉक्टर तमिल माडन को शिकायती पत्र सौंपा है। मैक्सीजॉन टच ने राशि जमा करने के लिए मैक्सीजॉन टच नाम से एफबी पर एक एफबी पर एक ऐप भी जारी किया था। इसके जरिए लोगों को न्यूनतम दस हजार निवेश करना था। जिन लोगों ने पहले निवेश नहीं किया उनको दिसंबर 2021 तक खाते में पंद्रह हजार मिले। मार्च से पैसे मिलना बंद हो गए। साथ ही प्ले स्टोर से इस कंपनी का ऐप भी गायब हो गया। इस कंपनी का प्रमोशन एक्टर चंकी पांडे जी ने किया था। आज की खबरों को यहाँ विराम देते हुए कल फिर मिलेंगे इसी समय इसी जगह। तब तक देखते रहिए MNS NEWS LIVE, क्योंकि सच जरूरी है।